हेलो दोस्तों मैं से जिमिस आपका स्वाद करता हूँ CITA चानल पर दोस्तों आज सुभा अल्रीडी जो है मैंने बिटकोइन के ऊपर अपडेट कर दिया कि बिटकोइन किस याद रखना इस चानल पर विदाट एक्स्पिरियंस है विदाट लर्निंग मैं कभी ट्रेडिंग करने की सला नहीं देता हूँ अगर आप ट्रेड करना चाहते हो मेरे दिये ट्रेड आइडिया को तो सारा कुछ इंडेट बताया हुआ मैंने 15 डेडिंग चाल करना और याद रखना रिस्क रिवार्ड बिना मिंटेन के ओगर अगर आप ट्रेड करते हो तो आप अपना पैसा दुबाते हो ना की बढ़ाते हो long term में, तो अब बात कर लेता हूँ कि आज इका जो है, क्या market कर सकता है, सबसे पहले बात कर लेता हूँ, dominance chart क्या क्या था, dominance chart, bitcoin का बढ़तावा दिख रहा है, and usdt का dominance chart इस वक्त ज़रूर जो है, clear दिखता है, कि यहाँ पर support लेके bonds ले रहा है, तो एक bonds, अगला bonds, हमें short trade जो है favorable बना सकता है, बात करूँ, अगर मैं Ethereum की, तो Ethereum जरूर जो है, BTC chart पर support लेने के कोशिस कर रहा है, जो level मैंने कल के दिन कहा था, 0.068, उसी के आसपास, लेकिन usdt के chart पर हमें फिलहाल rejection देखनों का मिल रहा है, अगर ये level हम 1853 डॉलर पर keep, अगर हमें rejection मिलता रहता है, तो हम जो है, Bitcoin के analysis के उपर पता चल जाएगा, बाकी अभी में immediately बता देता हूँ, कि यहाँ पर trading ideas में क्या क्या हमें मिल सकता है, किस तरफ मेरा favorable trade चल रहा है, तो मैं short के favor में हूँ, obviously, आज मैंने already telegram पे सुबह में ही आप लोग को post कर दिया था, लेकिन जैसे मैंने Bitcoin के chart पे कहा है, कि Bitcoin पे काफी जादा लंबा consolidation हमें देखने को मिल सकता है, तो उसी के हिसाब से थोड़ा बहुत आपको plan करना होगा, जल्दी से trade idea की बात करना हूँ, तो यहाँ पर XRP के उपर अभी फिलहाद फिर से reject होता हूँ दिखरा है market, and definitely मैंने आपको बोला हुआ है, कि हाँ पर short favorable में है market, तो एक range जो मैंने आपको कहा हुआ था दो तिन दिन पहले, तो जरूर अभी long favor बना हुआ है, लेकिन अगर हम यह level जो कल का bottom था, वो अगर तोरते हैं, तो it has the potential to go below, around 0.50 nearby, अगर मैं बात कर लूँ, different chart पे, तो यहाँ पर आपको multiple XLM की बात करूँ, XLM जो है exactly उस zone पे है, जहाँ पर market अभी short किया जा सकता है, याद रखना, इस जगह की हमारा 15 days trading challenge के अंदर, जो concept बता हुआ, वो भी यही कियाता है, लेकिन थोड़ा सा careful रहना, क्योंकि यह test zone किया था, वापस से reject होके, फिर से upside जरूर जरूर जा रहा है, लेकिन यहाँ पे confirmation entry, आप plan out कर सकते हो, बात करूँ, XMR पे, XMR पे भी, क्या हमें short का trade लेने के area में हम बढ़ रहा है, तो बिल्कुल आने वाले कुछ मिनिटों में, हमें most probably इसी zone के आसपास 142.80 के आसपास rejection देखनों को मिल सकता है, अगर target की बात करूँ, जो bottom थकल का, वहाँ के लिए आप 1-5 plan कर सकतो, Ethereum classic की बात करूँ, Ethereum classic पे short trade favorable है, और अगर देखोगे आप, तो यहाँ पे काफी ज्यादा confirmation है, trend line and RSI के basis पे भी, बट अगर मैं simply बात करूँ, market structure की, तो price action भी यही कहता है, कि market गिरता हुआ दिख रहा है, मेरा trade है already ongoing है, यहाँ पे, Atom की बात करूँ, Atom में, मैं क्या short plan कर रहा हूँ, तो बिल्कुल कर रहा हूँ, लेकिन इस जगा पे, because अभी जो market है, वो थोड़ा सा sideways action खेल रहा है, तो मैं थोड़ा सा time देना चाहूँगा, but keep, remember कि यहाँ पे जो है, हमें bullish divergence देखने को मिल रहा है, तो थोड़ा सा Atom पे careful रहना, अगर sort करने की कोशिस करते हो, इस zone के आसपा sort करना, इस बीच में अगर long के trade मिलते हैं, तो आ आने वाले मिनिटों पे भी मुझे जाता हुआ नीचे ही दिख रहा है, तो अभी यहाँ पे इस level के अपास आने के बाद थोड़ा सा यह जो है, यहाँ पे वापस से support ढूने की कोशिस करेगा, but मैं BNB पे अभी sort के लिए जादा favorable नहीं हूँ, क्योंकि यहाँ पे कुछ अ अभी trade plan नहीं करूंगा sort का, but yes, आपको careful रहना है, TRX पे long के signals हमें देखने को मिल सकते हैं, TRX आलेडी जो है, important level test करके bonds दिखा रहा है, क्या हम sort कर सकते है TRX को, तो मैं कहूंगा कि अगर market उपर जाता हो दिखता TRX का, तो 0.0788 जो level कल के दिन बोला था, उसके above का level यह बता हमें sort signal मिल सकता है, दुबारा confirmation entry हमें मिल सकता है, careful रहो, market में अगर opportunity मिलता है, इस जगह के आसपा sort करने के लिए, तो आप जा सकतो, already जो है, unique confirm कर रहा है, but yes, पहला zone 4.5585 के आसपास रहेगा, dot की बात करू, dot में, मैं अभी sort के लिए नहीं जाना prefer करूंगा, क्योंकि bitcoin के पर काफी कुछ dependent रहता है, dash, dash यहाँ पर sort favorable जरूर है, structure wise भी, तो अगर मिलता है confirmation, तो yes, we can go ahead, and BTC, USDT chart पर, obviously, मैंने आपको कहा हुआ है, bitcoin के chart पर, तो उसको follow करो, bCH भी sort के लिए favorable है, chain link की बात कर रहा हूं, dozy की बात करो, dozy में हम sort कर सकते हैं, थोड़ा सा careful रहो, मतलब जब तक इसमें major confirmation न मिले है, तब तक मत करो, chain link जो है, एक बहुत important zone से bonds लिया है, तो extreme zone के आसपास आप plan कर सकते हो, sort के लिए, wet में already sort play out हो रहा है, but without having the confirmation on this area, तो अब हमें एक वापस से pullback देखने को मिलेगा, wet में, इस chart के हिसाप से आने वाले minuteों में, तो वहाँ पर consideration आप कर सकते हो, इस जगव के आसपास, 13.833 के आसपास दिन बर में जब भी जाएगा, वहाँ पर आप sort के लिए plan कर सकते हो, याद रखना, जब भी मैं sort and long की बात कर रहा हूँ, तो careful रहना, and market को बीना समझे हुए, अगर आप करते हो, आप जिस डाली पे बैठे हो, उसी की तरफ देखना पसंद करूँगा, तो यह एक overall idea मैंने बता दिया है, market का, इस सब का जो impact है, पूरे दिन जो थोड़ा बहुत sideways action देखेगा, तो उसका impact हमारे trade पर भी पड़ेगा, लेकिन evening hour, late evening hour में आप expert कर सकतो, high momentum, तो उसके लिए careful रहना, without risk reward maintain के हुए trade करना मैं prefer नह मैं आपको recommend करता हूँ, मैं कोई financial advisor नहीं हूँ, अगर आपको इस type के update चाहिए, quick update तो आप telegram channel join कर लो, हमारा telegram का link नीचे दिया गया हुआ है, और 15 days trading challenge जो है, अगर आप नहीं join कियो हो, तो इसे वीडियो को देखो, समझो, और इसे समझने के बाद ही, आप मेरे ideas के ऊप जाहिए!